हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज हम लोग अपने मैथ्स के आज के सेशन में एक नया टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं, Height and distance, ऊंचाई और दूरी। ये एक बहुत ही मज़ेदार चैप्टर है दोस्त। अगर आप ध्यान से समझेंगे तो इसका यूज़ आप सीख जाएंगे, कहाँ इसका यूज़ करते हैं, आखिर इस चैप्टर की ज़रूरत क्या है, अगर हम लोग पढ़ते हैं तो क्योंकि ज़रूरत कहाँ पर है, कहाँ यूज़ करते हैं। जैसे अगर आपको कोई बोले एक नदी है, नदी के इस छोर पे हम हैं और दूसरी ओर एक पहाड़ है, आपको बोला जाए उस पहाड़ का हाइट निकालिए, कैसे निकालेंगे पहाड़ के हाइट? बहुत मुश्किल है निकालना। नदी का तो चौड़ाई आप निकाल लेंगे, नदी में यहाँ से जाएंगे, तैर के इधर से उधर चले जाएंगे, नाव पे इधर से चले जाएंगे, पहाड़ की ऊंचाई कैसे निकालेंगे आप? ठीक है, या फिर बहुत सारा इंफॉर्मेशन आपको नहीं दिया रहता है, बट आपको बोला जाता है वो काम करने के लिए, कैसे करेंगे? तो इस तरह का प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने के लिए हम लोग Height and distance पढ़ते हैं। यहाँ पर कुछ सर्टेन एंगल्स का यूज करते हैं दोस्त, बाकी हम लोग अभी यहाँ पर सीखने वाले हैं। तो ये जो Height and distance है ये हमारा trigonometry का एक पार्ट है दोस्त, trigonometry का पार्ट है। हम लोग उसका एंगल लेकर काम करते हैं, प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करते हैं। तो कैसे करेंगे, कुछ पहले हम लोग उसके एंगल्स को समझ लेते हैं, जिसका हम लोग यहाँ यूज करते हैं उसको समझ लेते हैं, उसके बाद हम लोग फटाफट अपने प्रॉब्लम पे आ जाएंगे दोस्त। कॉन्सेप्ट हम लोग को समझना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले ये समझें कि मान लेते हैं ये जितना भी trigonomertic ratios होता है ये राइट एंगल पे काम करता है दोस्त, समकोण त्रिभुज पे काम करता है। इतना ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है। जब तक समकोण त्रिभुज नहीं होगा ये फार्मूला को हम लोग को लगाने में दिक्कत होगी। ठीक है, यानी कि मान लेते हैं कि ये हमारा राइट एंगल ट्रायंगल है, A B and C, clear है। ये बी पे हमारा राइट एंगल ट्रायंगल है, तो हम लोग बी सी को, अगर ट्रायंगल मेरा इस फॉर्म में रखा हुआ है तो बी सी को हम लोग बेस बोलते हैं। अब बेस को हम लोग बी से इंडिकेट करते हैं, इसको हम लोग परपेंडिकुलर बोलते हैं, इसको हम लोग पी से इंडिकेट करते हैं। पी बोले तो परपेंडिकुलर, लंब बोलते हैं इसको। और एसी को हम लोग क्या बोलते हैं, हाइपोटेन्यूज बोलते हैं, इसको हम लोग एच से इंडिकेट करते हैं। यानी कि परपेंडिकुलर को पी, बेस को बी और हाइपोटेन्यूज को एच बोलते हैं। कब?
जब हमारा बी 90 डिग्री एंगल हो और हम लोग किसी एक एंगल को जो इससे मिलता हो, इसको अगर हम लोग थीटा लें, एक सर्टेन एंगल ले लें थीटा, तो इस थीटा के सामने वाला जो साइड होता है इसको हम लोग परपेंडिकुलर बोलते हैं। थीटा से लगा हुआ जो साइड होता है उसको बेस बोलते हैं, और 90 डिग्री के सामने वाला जो साइड होता है एसी जो यहाँ पर है उसको हम लोग हाइपोटेनस बोलते हैं दोस्त। इसका हम लोग को बहुत सख्त ज़रूरत है, इसको आप लोग ध्यान में रखिएगा। अगर आप बोलेंगे कि सर हम थीटा यहाँ नहीं रखेंगे सर, वेरी गुड, मत रखिए। सर थीटा हम यहाँ रखेंगे, वेरी गुड, रख लीजिए, उसका हम दूसरा फोटो बना देते हैं, कोई बात नहीं। जैसे ये एक फिर से ए बी सी एक राइट एंगल ट्रायंगल है, बी पे हम राइट लेंगे, जब भी लेंगे तो हम लोग राइट एंगल ट्रायंगल ही लेंगे। आपको तो पहले ही बता दिए कि सारा फॉर्मूला जो है राइट एंगल ट्रायंगल पे काम करता है, समकोण त्रिभुज पे काम करता है। ये हो गया तो ये तो 90 के सामने वाला हाइपोटेनियस हो जाएगा। आप बोलेंगे नहीं सर हम इसको थीटा लेंगे, वेरी गुड, आप ले लीजिए थीटा, क्या फर्क पड़ता है। तो हम क्या बोले, थीटा के सामने वाला साइड जो होता है परपेंडिकुलर होता है, थीटा के सामने वाला साइड बीसी हो जाएगा, ये हमारा परपेंडिकुलर हो जाएगा, और थीटा से जो लगा हुआ साइड होगा ये हमारा बेस हो जाएगा, इसको हम लोग बी बोल देंगे। हाइपोटेनस तो यह है ही। क्लियर हुआ? मतलब जो एंगल हम लोग पकड़ेंगे उसके सामने वाले साइड को हम लोग परपेंडिकुलर बोलेंगे, उससे लगे हुए साइड को बेस बोलेंगे, 90 के सामने वाले को हाइपोटेनस बोलेंगे दोस्त। क्लियर हुआ? ठीक है। अब हम लोग यहां पर क्या सीखते हैं कि अगर कोई भी दो साइड का ratio लेंगे, दो साइड का ratio लेंगे इस खास एंगल के लिए दोस्त, चाहे वो एंगल यहां हो चाहे वो एंगल यहां हो, एंगल कहीं भी हो, एक तो 90 होता है ना दोस्त, बचा दो ही एंगल ना, या तो ये होगा या तो ये होगा, ठीक है। इन दोनों के लिए हम बात कर रहे हैं, ये तो 90 ऑलरेडी है, इसको हम लोग थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं, जो बचा हुआ दो एंगल है उसकी बात करते हैं। इन दोनों के लिए कोई भी दो साइड का जो ratio होता है उसी को हम लोग trigonomertic ratio बोलते हैं। तो आप बोलेंगे सर दो साइड का ratio कैसे होगा? सर यहां पर देखिए तो क्या हो सकता है, आप देख सकते हैं सर यहां पर P बाई बी लिख सकते हैं, P बाई बी, दो साइड का ratio बोले ना आपको हम, सर P बाई बी लिख देंगे तो क्या होगा? वेरी गुड, बताते हैं क्या होगा। सर हम P बाई एच लिख देंगे, P बाई एच लिख देंगे तो क्या होगा? बहुत सुंदर बात है, आप लिख दीजिए। सर हम B बाई एच लिख देंगे, बहुत सुंदर बात है, लिख दीजिए।
कोई दिक्कत नहीं है भैया। आप बोलेंगे नहीं सर हम अब ऐसे नहीं लिखेंगे, हमको माने दूसरे तरीके से लिखना है, लिख दीजिए। आप बोलेंगे नहीं सर हम उल्टा लिखेंगे, तब बहुत सुंदर, आप यहां पर सर बी बाई पी लिख देंगे तो क्या दिक्कत है, लिख दीजिए। सर हम यहां नहीं, यहां हम एच बाई पी लिखेंगे, बहुत सुंदर बात है, लिख दीजिए। सर हम यहां एच बाई बी लिखेंगे, सर एच बाई बी लिखेंगे, लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है दोस्त। हम आपको जो बोले कि दो साइड का ratio चाहिए अपने को, सब लिख दिए ना, इससे ज्यादा ऑप्शन अब नहीं हो सकता दोस्त। इतना बटा इतना, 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 आप जो जो ऑप्शन था हम सब प्रोबेबल ऑप्शन लिख दिए दोस्त। अब आप बोलेंगे, आपको क्या बोले, किसी खास एंगल के लिए ratio होता है, तो सर पी बाई बी को क्या बोलेंगे, अगर ये थीटा एंगल लेते हैं, याद रखिएगा हम क्या बोले हैं, किसी एंगल के लिए लेंगे, अगर इस एंगल के लिए थीटा लेंगे तो क्या होगा, पी बाई बी। ये किस ट्रायंगल में चल रहा है, ये सारा कार्यक्रम जो चल रहा है in triangle A B C, ठीक है, angle A C B is equal to theta, तब इसके लिए काम कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। तो सर इस पे हम ले लेंगे पी बाई बी, तो इसको क्या बोलेंगे, पी बाई बी ले लेंगे तो क्या हो जाएगा, तो सर इस एंगल के लिए पी बाई बी को टेन थीटा बोलते हैं। क्या बोलते हैं, टेन थीटा। तो इसका मतलब क्या हुआ, किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में किसी एंगल का जो टेन होता है, ratio का नाम है दोस्त, जिस एंगल का टेन जो लेते हैं उस एंगल का जो टेन होगा, जो ratio का एक नाम है, जैसे हमारा नाम सरोज है, आपका नाम मनोज होगा, किसी का नाम सुरेश होगा, अलग अलग जो नाम है, तो उसी तरह से इसका नाम लेंगे। जो टेन होगा वो क्या होगा, इस एंगल के सामने वाला जो परपेंडिकुलर होगा और उसका जो बेस होगा, इन दोनों का जो ratio होगा उसी को इस एंगल का टेन बोलते हैं। क्लियर है? आप बोलेंगे सर पी बाई एच है, तो इस एंगल के लिए परपेंडिकुलर और हाइपोटेनियस का जो ratio होगा उस ratio को साइन बोलते हैं दोस्त, साइन थीटा बोलते हैं इसको। उस एंगल का है ना, इसलिए थीटा लगाना जरूरी है कि इस थीटा एंगल का परपेंडिकुलर और हाइपोटेनियस का ratio को साइन बोलते हैं, ठीक है। और बी बाई एच को क्या बोलते हैं, इसी एंगल के लिए बेस और हाइपोटेनियस का जो ratio होता है इसको हम लोग कॉस थीटा बोलते हैं। क्लियर है? इसी एंगल के लिए, थीटा एंगल के लिए अगर हम उल्टा कर दिए, यहां पर पी बाई बी लिखे थे दोस्त, यहां पर बी बाई पी लिख देंगे, तो इसको क्या बोलेंगे, इसके लिए हम लोग यहां पर कॉट थीटा बोलते हैं दोस्त। उसी तरह से एच बाई पी के लिए क्या बोल देते हैं, कॉसेक थीटा बोल देते हैं। और एच बाई बी के लिए क्या बोल देते हैं? सेक थीटा बोलते हैं दोस्त इसको। यानी कि इसको देख के क्या समझ में आ रहा है आपको? यानी पी बाई बी को जब हम उल्टा करते हैं तो कॉट आ जाता है। इसका मतलब क्या हुआ? Tan theta is equal to one by cot theta. Clear है? अब देखिए इसको देखिए, साइन थीटा वाला देखो, P by H, H by P, यानी कि sine theta cos sec theta का उल्टा होता है, यानी कि साइन थीटा अगर लिखेंगे तो वन बाई कॉसेक थीटा हो जाएगा। यहां पर बी बाई एच है, अगर इसको इस हिसाब से देखें तो इसका ठीक उल्टा है ये, तो यानी कि cos theta is equal to one by sec theta होगा। क्लियर दोस्त? इतना दूर में तो कोई प्रॉब्लम नहीं लगता है। ये बेसिक चीज है दोस्त, जब तक इसको हम नहीं बताएंगे आपको, हम आगे Height and distance में हम रुक जाएंगे दोस्त। तो एक छोटा सा, एक हल्का सा ब्रीफ, क्योंकि हम इसका जो अगला सेक्शन जो लाएंगे trigonometry का, उसमें हम सारा क्लियर करेंगे कि ये ऐसा कैसे हो जाता है। इसका एंगल भी हम लोग फाइंड आउट करेंगे दोस्त, कैसे निकालते हैं, ठीक है। अभी हम लोग पहले इसको एक ब्रीफ लेकर चल रहे हैं, ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब हम इसके एंगल का वैल्यू निकाल लेते हैं, बता देते हैं हम आपको, निकालेंगे नहीं, किसी अगले वीडियो में हम निकाल के आपको दिखाएंगे कैसे इसका हम थर्टी का वैल्यू निकालेंगे, सिक्सटी का वैल्यू निकालेंगे, जीरो का वैल्यू निकालेंगे, नाइन्टी का वैल्यू निकालेंगे, सब फोर्टी फाइव का वैल्यू निकाल के आपको दिखा देंगे। बट आपको हम यहाँ पर जस्ट एक बता देते हैं, ठीक है, यहाँ तक हो गया। अब आपको हम थोड़ा सा वैल्यू निकाल बता देते हैं क्या होता है, ठीक है दोस्त। चलिए अब हम लोग क्या करते हैं, इसका वैल्यू देखते हैं। इसका वैल्यू निकालेंगे, कैसे कैसे निकालेंगे दोस्त, हम लोग जो सबसे अधिक जरूरत पड़ती है हम लोग को जीरो से नाइन्टी डिग्री का जो एंगल होता है उसका हम लोग वैल्यू जानेंगे दोस्त। जैसे आपको छोटा सा हम बता देते हैं, जीरो डिग्री हो सकता है, थर्टी डिग्री हो सकता है, फोर्टी फाइव डिग्री हो सकता है, सिक्सटी डिग्री हो सकता है और नाइन्टी डिग्री हो सकता है। जनरली हम लोग इसका यूज ज़्यादा करते हैं, ठीक है, इसलिए इसका लिखा हुआ है। बाकी कभी ऐसा नहीं कि नहीं निकल सकता, सबका निकल सकता है, बट इसका जो हम लोग सबसे ज़्यादा जो यूज़ करते हैं हम उसके बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। अब मान लेते हैं यहाँ पर साइन लेंगे, कॉस लेंगे और टेन लेंगे, ठीक है। हम इन तीनों का बताएंगे, बाकी सब जैसे हम लोग अभी वहाँ उल्टा होता है वैसे उल्टा कर लेंगे तो हम लोग का सब निकल जाएगा। यहाँ ध्यान दीजिएगा, साइन जीरो का वैल्यू कितना होता है दोस्त, जीरो होता है। साइन जीरो डिग्री का वैल्यू जीरो होता है। साइन थर्टी डिग्री का वैल्यू वन अपॉन टू होता है दोस्त।
ठीक है, साइन 45 डिग्री का वैल्यू कितना होता है? वन बाई रूट टू होता है। हम लोग दोस्तों को निकालेंगे भी, लेकिन दूसरे वीडियो में सारा का वैल्यू हम लोग निकाल लेंगे, ठीक है, सबका वैल्यू निकलता है, हम लोग निकाल के आपको बताएंगे। लेकिन अभी हम लोग चूंकि Height and distance पढ़ना है तो हम लोग फटाफट खाली इसको रिकैप कर रहे हैं। 60 कितना होता है? रूट थ्री अपॉन टू होता है, और 90 डिग्री का 1 होता है। 0, one by two, one by root two, root three by two and one. आपको हम एक चीज बता दें, साइन में जब हम लोग किसी भी एंगल का साइन लेते हैं, जीरो से अगर 90 डिग्री की तरफ बढ़ते हैं, यानी एंगल जब बढ़ रहा होता है तो उसका वैल्यू भी बढ़ रहा होता है। देखिए यहां जीरो था, यहां 1 है, देखिए वैल्यू कैसे बढ़ रहा है। क्लियर है? जब हम लोग साइन में जीरो से अगर 90 की तरफ बढ़ते हैं तो उसका वैल्यू क्या होता है? बढ़ता जाता है। कॉस में क्या होता है? ठीक उल्टा होता है, just reverse it. What have you to do is you have to just reverse this figure from 0 to 90. कैसे रिवर्स करेंगे? तो what have you to do is you need to just put 1 at this place, 0. अगर कॉस 0 का वैल्यू लेंगे तो 1 होता है, इसका वैल्यू घटता जाता है दोस्त। कॉस का वैल्यू क्या होता है? घटता जाता है। 1 ये वाला यहां लिख दीजिए, रूट थ्री अपॉन टू, ये सेम रह जाता है, one by two, root two sorry, thirty sixty पे चला जाएगा, वन बाई टू और जीरो नाइन्टी पे चला जाएगा। देख रहे हैं, ठीक उल्टा है। 90 यहां आ गया, 60 30 पे आ गया, 45 45 पे रह गया, 30 60 पे चला गया, 0 90 पे चला गया। ठीक है दोस्त, ऐसे समझेंगे। इसको वैल्यू हम लोग निकालते हैं दोस्त, सब निकालेंगे हम लोग, बस खाली यहां पर समझिए आप, बाकी हम लोग सब निकाल लेंगे। और चूंकि हम जानते हैं टेन का वैल्यू क्या होता है, टेन का जो वैल्यू होता है sine theta upon cos theta होता है, tan theta is equal to, यानी टेन का जो वैल्यू होता है साइन अपॉन कॉस होता है। तो यहां पर साइन अपॉन कॉस करते जाइए, अपने आप सबका वैल्यू आता चला जाएगा। यहां पर कैसे करेंगे, साइन जीरो क्या लिखेंगे, sine zero upon cos zero क्या होगा, जीरो अपॉन वन, इसका वैल्यू क्या होता है, जीरो होता है। ठीक है, तो यहां क्या हो गया, जीरो। अब यहां पर sine thirty upon cos thirty, sine thirty upon cos thirty, sine thirty का वैल्यू कितना है भैया, वन अपॉन टू, इसका वैल्यू कितना है भैया, root three upon two, two से टू कट गया, वन बाई रूट थ्री। तो यहां पर क्या लिख देंगे, वन अपॉन रूट थ्री, ऐसे ऐसे।
ऐसे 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 ऐसे, ठीक है। अब इसका देखेंगे 45, दोनों कट के 1 हो जाएगा। 60 में क्या हो जाएगा भैया, root three upon two upon one upon two, two से टू कट गया, इक्वल टू रूट थ्री, ठीक है। यहाँ क्या लिख देंगे, रूट थ्री। वहाँ क्या होगा, one sine ninety, sine ninety by cos ninety, यानी कि साइन नाइन्टी कितना होता है, वन अपॉन जीरो। हम जानते हैं किसी भी संख्या में अगर हम लोग जीरो से भाग देते हैं तो क्या हो जाता है, उसको हम लोग डिफाइन नहीं कर सकते हैं, अनडिफाइंड हो जाता है, इन्फिनिटिव हो जाता है, उसका वैल्यू हम लोग एग्जैक्ट बताना बहुत मुश्किल है, ठीक है। तो यहाँ पर इसको हम लोग इस साइन से इंडिकेट करते हैं, that is not defined, actually में ये डिफाइंड नहीं हो सकता है, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग ये वैल्यू हम लोग को पता होना चाहिए, क्लियर है। हम लोग अगले वीडियो में समझेंगे कैसे ये बनता है, निकाल के हम आपको सिखा देंगे कैसे निकलता है, बट अभी यहाँ पर बस समझ लीजिए, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ें, चलिए अब Height and distance में हम लोग एंटर करते हैं। आप लोग को जहां भी होगा दोस्त स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और उसको अपने कॉपी पे नोट कर लीजिएगा। चलिए अब हम लोग आगे चल, अब हम लोग का मेन, अ, पॉइंट शुरू होता है height and distance. Height and distance हम लोग करते क्या हैं दोस्त, यहाँ पर भी हम लोग एंगल पकड़ते हैं, एंगल लेंगे, एंगल में ये सब सारा जो वैल्यू है हम लोग का, ये जीरो, तीस, पैंतालीस, साठ, नब्बे जो वैल्यू है हम लोग का साइन कॉस टेन, इसका हम लोग यूज़ करते हैं। अब आप बोलेंगे सर इसका यूज़ कैसे करते हैं, तो इसमें हम लोग को दो तरह का एंगल होता है Height and distance में। एक होता है एंगल ऑफ एलिवेशन, एक होता है एंगल ऑफ डिप्रेशन। एलिवेशन मतलब उन्नयन कोण, डिप्रेशन मतलब अवनयन कोण। अब बोलेंगे सर ये उन्नयन अवनयन क्या होता है? सर कोण तो हम लोग बहुत सारा पढ़े थे सर, सर हम लोग तो, अ, सम कोण पढ़े थे सर, न्यून कोण पढ़े थे सर, अधिक कोण पढ़े थे सर। यस वो होता है, बट यहाँ Height and distance में दो एंगल हम लोग लेते हैं दोस्त। जब हम लोग ऊपर से किसी नीचे चीज को देख रहे हैं, जैसे मान लो हम यहाँ हैं, मेरे पेन यहाँ सामने रखा हुआ है और हम ऊपर से नीचे देख रहे हैं, जब मेरी आंख का जो लेवल है इसको लाइन ऑफ साइट बोलते हैं दोस्त, क्षैतिज, क्षैतिज रेखा बोलते हैं, मतलब एक plane surface parallel to earth, parallel to earth, मेरी आंख से पैरेलल एक लाइन ड्रॉ कर दीजिए, और जब यहां से नीचे देखेंगे, यहां से नीचे देखेंगे तो जो ये वाला एंगल बनेगा ना, मेरे आंख के लेवल से जो वस्तु को अपने पेन को जो देख रहे हैं, ये एंगल को हम लोग बोलते हैं, चूंकि नीचे देख रहे हैं, नीचे देख रहे हैं इसको डिप्रेशन बोलते हैं, एंगल ऑफ डिप्रेशन।
जब आप बोलेंगे सर ऊपर सीलिंग को देखिए, छत को देखिए, जब अपने नजर को ऊपर की ओर देखेंगे तो मेरा आंख का तो लेवल ये है, ठीक है, मेरे आंख का लेवल ये है, लेकिन हम देख रहे हैं वहां पे, तो चूंकि मेरे आंख के लेवल से जो ऊपर का जो ये वाला जो एंगल बनेगा ना दोस्त, मेरे आंख के लेवल से ऊपर वाला, इसको बोलेंगे एंगल ऑफ एलिवेशन। जैसे हम एक आपको फोटो बना के दिखाते हैं, जैसे मान लेते हैं कि एक आदमी यहाँ खड़ा है, देखिए फोटो बनाएंगे, टिंग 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 टिंग, आदमी बन गया, ठीक है, इसका ये आंख टिक टिक टिक, नाक बन गया, सब कुछ बन गया। अब क्या है, इसका यहाँ पर एक टावर है, मान लेते हैं एक टावर है। अब टावर का ही फोटो दोस्त बनाना पड़ रहा है हमको, फोटो तो हम बहुत सुंदर बनाते हैं, देखिए टावर बन गया, ठीक है, टावर बन गया। अब ये आदमी को देखना है, अब ये आदमी देख रहा है, अब आदमी यहाँ से क्या कर रहा है, यहाँ से ऐसे देखेगा ना, है ना, तो आदमी का आंख का लेवल क्या है, ये इसका लेवल है, यहाँ से ये ऊपर देख रहा है, ये वाला जो होगा एंगल जो होगा क्या बन जाएगा, एंगल ऑफ एलिवेशन। इसको क्या बोलते हैं हम लोग, angle of, angle of elevation बोलते हैं। इसको हम लोग उन्नयन कोण बोलते हैं, उन्नयन कोण बोलते हैं दोस्त, इसको एंगल ऑफ एलिवेशन बोलते हैं। और जब कोई आदमी मान लेते हैं किसी बिल्डिंग के छत पे खड़ा हो और वहां से नीचे किसी गाड़ी को देख रहा हो, किसी बच्चे को देख रहा हो, किसी चीज को देख रहा हो, ऊपर से नीचे, ठीक है। अब मान लेते हैं यहां पर आप खड़े हैं या हम खड़े हैं, अब यहां से नीचे सड़क पर एक कार है, ऐसे ऐसे मान लेते हैं कार का फोटो बहुत सुंदर बना रहे हैं दोस्त, ठीक है, एक कार बन गई। अब यहां से हम क्या कर रहे हैं, कार को देख रहे हैं, ठीक है। तो मैं यहां पर जो खड़े हैं तो यहां का आंख का लेवल क्या है, ये आंख का लेवल होता है, इसको लाइन ऑफ साइट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, लाइन ऑफ साइट। अब यहां से चूंकि नीचे देख रहे हैं तो एंगल कहां बन रहा है, आंख और देखने की नजर के बीच वाला, तो इसको क्या बोलते हैं, angle of depression, angle of, angle of depression बोलते हैं दोस्त। इसको बोलते हैं अवनयन कोण, अवनयन, अवनयन कोण, ठीक है दोस्त। इसको उन्नयन, उन्नयन मतलब ऊपर की ओर, अवनयन मतलब नीचे की ओर। हाँ, अब एक चीज और, अब यहां पर आप समझेंगे कि जब ये जो लाइन ऑफ साइट है ये तो मेरे अर्थ से पैरेलल है ना दोस्त, ये लाइन ऑफ साइट है मेरे अर्थ से पैरेलल है, तो ये वाला, ये लाइन और ये लाइन क्या है, दोनों पैरेलल हो जाएगा, तो ये वाला एंगल इस एंगल के बराबर होगा। मान लेते हैं कि ये एक लाइन बन गया तो ये वाला एंगल उतना ही बनेगा जितना कि ये वाला एंगल बना है, तो ये दोनों एंगल बराबर होगा। वैसे ही यहां पर जो ऊपर की ओर देखते हैं ऊपर की ओर देख रहे हैं तो ये एंगल तो मेरा ठीक ही है, ये एंगल मेरा इसके बराबर हो जाता है, ठीक है। तो ये ऊपर वाला एंगल है एलिवेशन, ये नीचे वाला एंगल है डिप्रेशन, उन्नयन कोण अवनयन कोण। क्लियर है दोस्त? अब इसी में एक दो सवाल हम आपको बताते हैं, थोड़ा समझने की कोशिश कीजिएगा कैसे हम लोग फाइंड आउट करते हैं। एक दो सवाल बताएंगे, फिर उसके बाद आप लोग घर में प्रैक्टिस कीजिएगा, फिर हम कुछ और प्रॉब्लम के साथ अगले वीडियो में आएंगे दोस्त। यहाँ पर थोड़ा सा और आपको बताते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्त, ये हर क्लास में पूछा जाता है, आजकल कॉम्पिटिटिव लेवल में पूछा जा रहा है। क्लास टेन के लिए तो मार्वेलस क्वेश्चन है, लगभग हमको लगता है कि चार या पांच नंबर का क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में कंफर्म्ड आता है दोस्त। चार या पांच नंबर का क्वेश्चन कंफर्म्ड है, बोर्ड परीक्षा में आएगा ही आएगा आपको। क्वेश्चन यहां पर जो क्वेश्चन को हम लोग कैसे सॉल्व करते हैं, क्वेश्चन को एक से दो बार से तीन बार जरूर पढ़िएगा। कोई भी क्वेश्चन देगा दो तीन बार जरूर पढ़िएगा, क्वेश्चन को समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन को दो तीन बार पढ़ना है, प्रॉब्लम करने का, सॉल्व करने का तरीका आपको बता रहे हैं दोस्त, दो तीन बार जरूर पढ़िएगा। क्वेश्चन देखने में बहुत लंबा होता है, इसका जो क्वेश्चन होगा Height and distance का देखने में लंबा होगा, बट सॉल्यूशन बहुत लाजवाब होता है। क्वेश्चन को समझना इज मोर इंपॉर्टेंट। अगर क्वेश्चन समझ में नहीं आता है, उसका हम लोग पिक्चर एक रफ ड्रॉ नहीं कर पाते हैं, तो सवाल बनने में दोस्त बहुत दिक्कत होगी। तो आपको प्रैक्टिस क्या करना है, क्वेश्चन पढ़ना है और एक फिगर ड्रॉ करना है। जैसे हम एक छोटा सा एग्जांपल देते हैं, एक क्वेश्चन है जैसे एक आदमी जो है जमीन पे खड़ा, हाँ एक चीज और आपको बताना भूल गए, उसमें क्या होता है जब एक आदमी जब नीचे से किसी पहाड़ को या मीनार को देख रहा होता है तो जो हमारा हाइट है ना, इसको कंसीडर नहीं करते हैं, नहीं तो स्पेसिफिकली क्वेश्चन में लिखा रहेगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। जैसे एक देखने वाले की हाइट को हम लोग कंसीडर नहीं करते, उसको क्या मान लेते हैं कि उसका आंख जो है ना जमीन में सटा हुआ है, माने कि हम लोग सो कैसे देख रहे हैं, ऐसे ऐसे समझ लीजिएगा। हाइट को कंसीडर नहीं कीजिएगा जब तक कि क्वेश्चन में बोला ना जाए। क्या बोले? जब तक बोला ना जाए आप कंसीडर नहीं करेंगे। आप क्या मानेंगे, मेरी हाइट जीरो है, मेरा आंख जो है जमीन में सटा हुआ है और हम यहां से देख रहे हैं, बस इसी को कंसीडर कीजिएगा, ठीक है। एक क्वेश्चन है कि एक आदमी जमीन पे खड़ा है और वहां से एक साठ मीटर की ऊंचाई पे, मतलब जैसे आ, यहां से खड़ा होकर साठ डिग्री के एंगल पे देख रहा है, साठ डिग्री के एंगल पे देख रहा है, और उसका जो खड़ा है एक मीनार से साठ मीटर की दूरी पर है, साठ मीटर की दूरी पे, मतलब एक आदमी है यहां पर है, एक मीनार को देख रहा है, साठ डिग्री का एंगल बना है और साठ मीटर की दूरी पर यह खड़ा है, यानी कि साठ मीटर की दूरी ये हो गई, साठ डिग्री का एंगल ये बन गया। तो आपसे पूछा जाएगा मीनार की ऊंचाई कितनी है, मीनार की ऊंचाई कितनी है? तो ये हमारा क्या था, मीनार, ऐसे मीनार था ना, ये मीनार था। एक तरह का राइट एंगल ट्रायंगल आपको दिख रहा होगा। अगर इस बाकी तामझाम को अगर हम यहाँ से हटा दें ऐसे, ये तो एक राइट एंगल ट्रायंगल हमको दिख रहा है, ठीक है। तो ट्रायंगल को मान लीजिए ए बी सी, 60 डिग्री का एंगल यहाँ बना है, ये हाइट हमको निकालना है, मीनार का हाइट ए बी है, तो you have to find out the value of A B. It is given the angle of elevation is 60 degree and the distance from C to B is 60 metre. What would be the value of A B? A B का वैल्यू क्या होगा दोस्त? तो ए बी का वैल्यू क्या निकालेंगे? अब इसको, अब इसको समकोण त्रिभुज समझ लीजिए, राइट एंगल ट्रायंगल समझ लीजिए। हम लोग अभी क्या पढ़े थे, एंगल जो दिया रहता है, एंगल के सामने वाला साइड को हम लोग परपेंडिकुलर मानते हैं और नीचे वाले को बेस मानते हैं। तो ये हमारे लिए क्या काम करता है, परपेंडिकुलर काम करता है, ये हमारे लिए बेस का काम करता है। अब देखिए, निकालना हमको ए बी है, दिया हुआ है बी सी, यानी कि ये दोनों हमको मालूम है, ये दोनों किस में निकलता है, टेन थीटा में निकलता है दोस्त। परपेंडिकुलर और बेस में रिलेशन किसमें निकलता है, टेन थीटा में निकलता है। तो टेन थीटा में लगा दीजिए, tan sixty degree is equal to क्या हो जाएगा, A B upon B C. Tan sixty का वैल्यू कितना भी लिखे थे हम लोग, याद होगा आपको, root three, root three upon A B क्या है मालूम नहीं, ए बी निकालना है अपने को, और बी सी कितना है भैया 60 मीटर। तो ए बी इजकल टू क्या हो गया, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे दोस्त, सिक्सटी रूट थ्री मीटर। कठिन है दोस्त, सिर्फ समझना है। अब मान लेते हैं कि इसी में एक और क्वेश्चन हो जाता, इसी में क्वेश्चन, अब इसको मीनार के जगह इसको पतंग बता देते। एक पतंग है जो हम लोग बच्चा लोग कैसे उड़ाता है, पतंग उड़ा रहे हैं, पतंग आकाश में उड़ रहा है और मेरी आंख से 45 डिग्री के एंगल पे है। मान लो हम इसे पतंग उड़ा रहे हैं, तो हम अब क्या बोले थे, हम अपनी हाइट को कंसीडर नहीं करेंगे, क्लियर है। तो हम पतंग उड़ा रहे हैं, पतंग जो आसमान में उड़ रहा है और मेरी आंख से 45 डिग्री के एंगल पे बना हुआ है, 45 डिग्री एंगल बना हुआ है, पतंग वहां उड़ रहा है। और ये कंसीडर किया जाता है कि जब भी पतंग उड़ेगा तो जो मेरा धागा है ना, धागा में कोई लचक नहीं होगी, नहीं धागा बिल्कुल स्ट्रेट होगा, ऐसा कंसीडर किया जाता है, क्लियर है। तो पतंग के मेरे धागे की लंबाई कितनी है, यदि मेरा एंगल ऑफ एलिवेशन कितना है 45 डिग्री, और जो उसकी परपेंडिकुलर हाइट मतलब बेस से जो मेरी दूरी होगी, मान लेते हैं कि वो 100 मीटर है। यानी कि अगर एक फोटो और बना दें, जैसे ये पतंग उड़ रहा है यहाँ पर, आ, पतंग अगर ऐसे उड़ रहा हो, ये डोर इसकी हो, और अब यहाँ पर अगर ऐसे हम बना लें और यहाँ से परपेंडिकुलर हाइट डाल दें, यहाँ से हम बोलें कि अगर ये 100 मीटर की दूरी है और ये 45 डिग्री का एंगल बन रहा है, तो ये वाला हाइट कितनी होगी, ये वाला हाइट, डोर, पतंग की डोर की लंबाई कितनी होगी, कैसे निकलेगा?
फिर से मान लेते हैं इसको ए बी सी। अब ये जो ए है देखने में कैसे दिख रहा है, राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहा है आपको। अब इस राइट एंगल ट्रायंगल में ये दिया हुआ है और ये निकालना है, यानी बेस दिया हुआ है और हाइपोटेनियस निकालना है। याद है आपको, एंगल के सामने वाले को हम लोग परपेंडिकुलर कंसीडर करते हैं, 90 डिग्री के सामने वाले को हम लोग हाइपोटेनियस कंसीडर करते हैं और गिवन एंगल के बेस वाले साइड को बेस कंसीडर करते हैं। तो आपको बेस और हाइपोटेनियस में कौन सा रिलेशन दिखता है, याद है? कॉस वाला रिलेशन आपको ध्यान होगा। Cos 45 degree is equal to क्या होता है, बी बाई एच होता है ना, बी बाई एच। बी मतलब बोले तो C B upon A C, ठीक है। तो कॉस 45 का वैल्यू कितना होता है, one by root two, one by root two, clear है। सी बी कितना है भैया, 100 मीटर। ए सी कितना है मालूम नहीं, ए सी। तो अब ए सी बराबर क्या, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, ए सी बराबर हंड्रेड रूट टू मीटर। अगर मीटर में है तो मीटर, जिसमें हो उसमें निकल जाएगा दोस्त। भारी है क्या? नहीं। तब आप बोलेंगे सर हमको ये सब याद करने में दिक्कत हो रहा है, सर कॉस में B by H, sir sine में पी बाई एच, कैसे कैसे आप लिख देते हैं सर? कोई दिक्कत नहीं है, हम आपको एक छोटा चीज़ बताते हैं, ध्यान रखिएगा। हम लोग भी बचपन में हम लोग के सर ऐसे ही सिखाए थे, हम लोग को भी दिक्कत होती थी, तो सर कैसे याद करें सर, किसमें बेस लिखें, किसमें परपेंडिकुलर लिखें, किसमें हाइपोटेंस लिखें। तो देखिएगा, याद रखिएगा, साइन कॉस टेन कैसे लिखते हैं, साइन कॉस टेन, ठीक है, साइन कॉस टेन। अब लिखिए यहां पर पंडित बद्री प्रसाद, पंडित बद्री प्रसाद, ठीक है, बटा हरि हरि बोल, हरि हरि बोल, बोलिए आप लोग भी, पंडित बद्री प्रसाद और हरि हरि बोल, भजन गाइए, भजन भजन। तो यहां देखिए पी है ना, क्या हो गया, सबका पहला अक्षर ले लीजिए, पहला अक्षर, तो यहां क्या बन जाएगा पी बाई एच, यहां पर क्या बनेगा भैया बी बाई एच, यहां पर क्या बन जाएगा भैया P by B. Pandit Badri Prasad Hari Hari बोल, मतलब क्या हो गया sine cos tan, sine cos tan. Sine को कैसे लिखेंगे पी बाई एच, कॉस को कैसे लिखेंगे बी बाई एच, और टेन को कैसे लिखेंगे पी बाई बी।
ध्यान में रखिएगा दोस्त, दो चार बार बनाइएगा तो अपने आप प्रैक्टिस में आ जाइएगा तो याद रह जाएगा आपको, कोई हड़बड़ाने की जरूरत नहीं है। दो चार बार प्रैक्टिस करेंगे बन जाएगा दोस्त। आप लोग अपने, आपके पास जो भी किताब होगा उससे बनाने की कोशिश कीजिएगा। कुछ सवाल के साथ हम और भी अगले वीडियो में आएंगे दोस्त, ठीक है। लगता है आप लोगों को समझ में आया होगा, कोशिश कीजिएगा, एक बार समझ में नहीं आएगा वीडियो को आगे पीछे करके दो तीन बार देख लीजिएगा, पूरा पूरा समझ में आ जाएगा। इसका नोट्स बना लीजिएगा और प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा। हम लोग अगले वीडियो में मिलते हैं दोस्त, बाय दोस्त।